हमस्ते मित्रों हम बात करेंगे वेज्यनिकों की दृष्टी में इश्वर कई नास्तिक लोग कहते हैं कि इश्वर नहीं है इश्वर को मानना और धर्म को मानना एक अभीम का नसा है जो आपको पाखंडी धूर्त बनाता है और वेज्यनिक लोग पागल तोड़ी हैं क्या जो इश्वर को नकारते हैं वेज्यनिक और विज्यान इश्वर को नहीं मानता इसलिए हम भी नहीं मानते हैं पर यह बाद उनकी जूट है क्योंकि कई वेज्यनिक ऐसे हैं जो इश्वर के सत्ता में विश्वास करते हैं आपके सामने प्रस्तुत हैं रोबर्ट मौरिस पैच पोतिकी सास्त्र विद रेडार विसेसज्य नौशेन विबाग अमेरिका के एक वेज्यनिक हैं जिनका आपको बताते हैं जब कोई उस सम्मंद का अध्यन करता है जो मनुष्य और इश्वर के बीच विद्यमान है या होना चाहिए जब कोई मनुष्य उन सर्तों का अध्यन करता है जो इन सम्मंदों की स्तापना के लिए पूरी की जानी चाहिए और जब कोई गंबेरता से और पूरी तनवायता के साथ उन सड़तों को पूरा करने के लिए तैयार होता है तक व्यक्ति के जीवन में उन सम्मंदों की उपलब्दी इतने व्यापक रूप में होती है कि उसके मन में कहीं संदह का स्थान नहीं रहता तब परमात्मा के लिए इतने निकट की और इतनी बड़ी नीजी अनुवती बन जाती है कि उनका विश्वासी जुक्षित होकर ज्यान करूप धारन कर ले जो विजजनिकों की दृष्टी में इश्वर पुस्तक है उससे प्रमान दिया है आप यह पुस्तक बढ़ सकते हैं और आप इसा क्यों कहते हैं कि विजजनिक नहीं मानते तो ये भी तो वेज़निक है आप इनके प्रमान को भी देखे ये भी कह रहे हैं कि आप सुक्षमतास से देखेंगे तो आपको इश्वर के अनुबुती आवश्य होगी इश्वर है आपका अपना यूट्यूब चैनल है धन्यवाद